Viewers, कई सालों से technology और medicine एक के बाद एक कई नए काम कर रहे हैं। pharmaceuticals और मेडिकल एडवांसेस ने कई लाखों की ज़िंदगी बचाई और बेहतर भी बनाई है।
इन कोशिशों का नतीजा hbot मतलब hyperbaric oxygen therapy है, जिसने cancer के इलाज में एक और मील का पत्थर स्थापित कर दिया है। hbot यानी hyperbaric oxygen therapy एक ऐसा ट्रीटमेंट जिसमें पेशेंट को एक प्रेशराइज एनवायरनमेंट में प्योर oxygen ब्रीथ करने को दी जाती है। ये एक थेराप्यूटिक प्रोसीजर है जिससे पेशेंट के शरीर में oxygen की मात्रा को बढ़ाया जाता है। जब आप सांस लेते हैं, oxygen आपके शरीर में अंदर जाती है और आपके फेफड़ों यानी लंग्स से होती हुई ब्लड में पहुंच जाती है। यह प्रक्रिया पेशेंट के सभी बॉडी सेल्स को पोषित करती है oxygen से। Hyperbaric oxygen therapy chamber के अंदर आपके आसपास के एयर प्रेशर को नॉर्मल से तीन गुना बढ़ा दिया जाता है। प्रेशर का अंतर आपके फेफड़ों को ज़्यादा oxygen अब्जॉर्ब करने की क्षमता देता है, जिससे हमारे ब्लड में भी oxygen लेवल बढ़ जाता है। हमारे शरीर में oxygen की मात्रा बहुत ज़्यादा होने की वजह से हमारा शरीर कुछ ऐसे स्टेम सेल्स को जन्म देने लगता है जो हमारी हीलिंग प्रक्रिया को बढ़ा देता है, जिससे हमारा शरीर बैक्टीरिया और बीमारियों से लड़ना शुरू कर देता है। hbot को हम यूजुअली हीलिंग प्रोसेस में तेज़ी लाने के लिए यूज़ करते हैं, जिससे हमें carbon monoxide poisoning, गैंग्रीन और ऐसे इन्फेक्शन जिससे हमारे टिश्यू oxygen की कमी की वजह से मर जाते हैं कि ट्रीटमेंट में यूज़ करते हैं। Hyperbaric oxygen therapy को सबसे पहले ट्वेंटी सेंचुरी के शुरुआती दौर में अमेरिका में इस्तेमाल किया गया। इससे पहले यूएस नेवी ने 1940 में इस टेक्निक को अपनाया उन डीप सी ड्राइवर्स के इलाज में जो डिकम्प्रेशन सिकनेस के शिकार थे। फिर 1960 में ये टेक्निक carbon monoxide poisoning के ट्रीटमेंट में यूज़ की गई। इसके बाद इसे cyanide poisoning, बोन इलनेस में, जलने में, skingraft जैसे कई अन्य बीमारी में यूज़ किया गया। इसके बाद इस टेक्निक को cancer के इलाज में ट्राई किया गया। जैसा कि हमें पता है कि हमारे शरीर के सारे सेल, जिसमें cancer सेल्स भी शामिल हैं, को जिंदा रहने के लिए oxygen चाहिए, लेकिन हमारे शरीर में मौजूद ट्यूमर्स सेल्स की oxygen सप्लाई को ख़त्म करने लगते हैं और oxygen की कमी की वजह से मरने की बजाय कुछ cancer सेल्स बढ़ने लगते हैं और ट्रीटमेंट को बेअसर करने लगते हैं। Hyperbaric oxygen therapy हमारे खून में कंसनट्रेटेड oxygen को झोंक देता है, जो cancer सेल्स को मारने के तरीके का आसान बना देते हैं और कीमोथेरेपी और रेडिएशन जैसे तरीकों को और बेहतर ढंग से कारगर बना देता है। ना सिर्फ ये, बल्कि हमारे हीलिंग प्रोसेस को भी ट्रिगर कर देता है।
इसके अलावा hyperbaric oxygen therapy के कई और एडवांटेजेस भी हैं cancertreatment में, जैसे ये एक नए ब्लड सेल बनने में मदद करता है, उससे हमारे शरीर के टिश्यूज़ की ब्लड सप्लाई और न्यूट्रिएंट्स बढ़ने लगते हैं। इसके कारण हमारे वाइट ब्लड सेल्स की कार्य क्षमता बढ़ने लगती है और ये बैक्टीरिया को मारकर इन्फेक्शन से बचाकर दर्द, सूजन और प्रेशर को cancer वाली जगह से कम करने लगता है। तो व्यूअर्स, अब बात करते हैं hbot काम कैसे करता है। यह उन टिश्यूज़ को जिनमें oxygen की कमी होती है, oxygen से भरपूर प्लाज्मा सप्लाई करता है।
होता क्या है कि जब हमारे कोई घाव होता है तो टिश्यूज़ मरने लगते हैं और उस जगह सूजन हो जाती है। ऐसे में hbot टिश्यू को oxygen देता है और सूजन कम हो जाती है। hbot की मदद से टिश्यू में oxygen की कमी और उसके ख़त्म होने का सिलसिला टूट जाता है। जब टिश्यूज़ में ब्लड सप्लाई दोबारा चालू हो जाती है तो कई सीरियस टिश्यू डैमेजेस होने लगते हैं। इसे ऐसे समझिए कि जब कोई इंजरी मतलब घाव आपके ब्लड फ्लो को रोक देती है तो कई इन डैमेज सेल्स में कई क्रिया होने लगती है, जिससे कई खतरनाक oxygen रेडिकल जन्म लेना शुरू कर देता है और इनमें इतनी क्षमता होती है कि ये टिश्यूज़ को परमानेंटली नुकसान पहुंचा सकते हैं। ये रक्त स्राव के बहाव को रोक देता है और हमारी रक्त वाहिनियों यानी ब्लड वेसल्स को संकुचित कर देता है, मतलब कंस्ट्रिक्ट कर देता है। तब hyperbaric oxygen therapy इन परेशानी करने वाले मॉलिक्यूल्स को ढूंढकर इनको रिपेयर करना शुरू कर देती है। hbot हमारे इम्यून सिस्टम को मजबूत और तैयार करती है और इम्यून सिस्टम हमें जानलेवा जर्म से बचाने लगता है। HBOT treatment white blood cells की कार्य क्षमता को बढ़ा देता है ताकि यह उन आक्रमणकारियों को पहचान कर ख़त्म कर सके। hbot नए स्किन सेल्स एंड कोलेजन की ग्रोथ को बढ़ावा देता है। ये हीलिंग्स के लिए एंडोथेलियल सेल्स को सक्रिय कर देता है ताकि जख्म जल्दी भर सके। अब बात करते हैं कि hbot करते कैसे हैं। तो hbot में दो तरीके के चैम्बर यूज़ होते हैं। पहला होता है मोनोप्लेस चैम्बर, जिसमें एक टाइम में एक ही आदमी फिट हो सकता है। यह एमआरआई मशीन की तरह ही दिखता है, जिसमें एक लंबी प्लास्टिक की ट्यूब सी होती है। पेशेंट को इस चैम्बर में डाल दिया जाता है और 100% oxygen प्रेशर के साथ छोड़ दी जाती है। वहीं दूसरी तरह के चैम्बर को मल्टीप्लेस चैम्बर कहते हैं, जिसमें दो या दो से ज़्यादा पेशेंट को एक साथ थेरेपी दी जा सकती है। बाकी का प्रोसेस सेम होता है। पेशेंट्स अब मास्क या हुड से प्योर oxygen ले सकता है। ट्रीटमेंट की वजह पे hbot के सेशंस को अरेंज करते हैं, जो कि 45 मिनट से 300 मिनट तक लंबा हो सकता है। वैसे तो इस प्रोसेस में दर्द नहीं होता, परंतु जब प्रेशर बढ़ाते हैं तो पेशेंट्स को अपने कान बंद से महसूस होने लगते हैं, जैसे आपको एयरप्लेन में जाते वक्त या पहाड़ पे जाते वक्त महसूस होने लगते हैं। इसके बाद oxygen ब्लड की वजह से हमारे सेल्स में पहुंच जाते हैं। सेशंस के ख़त्म होने के बाद पेशेंट को सुस्तपन और भूख लगने लगती है। जिन पेशेंट्स को जल्द ही ईयर सर्जरी हुई हो या कोल्ड या फीवर हो या किसी तरह के लंग्स प्रॉब्लम हो, तो ऐसे जनों को ये थेरेपी नहीं दे सकते। hbot treatment लेने से मिडल ईयर इंजरी होने की शिकायत रहती है। कई बार आई इंजरी, लंग्स कोलैप्स होना या लो ब्लड शुगर होना जैसे इश्यूज हो जाते हैं थेरेपी लेने के बाद। इसलिए जब तक ज़रूरत ना हो या आपका हेल्थ केयर प्रोवाइडर ना चाहे, आप इस थेरेपी को ना लें। तो दोस्तों, अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।